हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे crochet फ्लावर earrings. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए crochet थ्रेड, एंकर का थ्रेड है ये number 8, hook 0.5 mm, scissor, fabric glue, stud, stopper, white beads और Starch. तो चलिए फ्रेंड्स, इसे हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इस फ्लावर को बनाएंगे। एक रिंग बनाएंगे। रिंग बन गई, चेन बनाएंगे 1 2 3, इस रिंग में ट्रिपल crochet बनाएंगे। 1 triple crochet, 2 triple crochet, 3 triple crochet. Next 3 chain, 1 2 3, इस रिंग में स्लिप स्टिच डालेंगे। इस तरह से इस रिंग में हम 4 पेटल्स बनाएंगे। लास्ट 3 चेन बना लिए, इस रिंग में स्लिप स्टिच डालेंगे। थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे, थ्रेड को नीचे ले जाएंगे, इसे खींचकर टाइट करेंगे। इस तरह से हमें फ्लावर बना लेना है। नेक्स्ट इस फ्लावर को बनाएंगे। एक रिंग बनाएंगे, रिंग बन गई, चेन बनाएंगे 1 2 3, इस रिंग में ट्रिपल crochet बनाएंगे।
One triple crochet, two triple crochet, next three chain, one two three. Ring में स्लिप स्टिच डालेंगे। इस तरह से हम फाइव पेटल्स बनाएंगे। लास्ट थ्री चेन बना लिए, रिंग में स्लिप स्टिच डालेंगे। थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे, थ्रेड को नीचे ले जाएंगे, इसे खींचकर टाइट करेंगे। इस तरह से हमें फ्लावर बना लेना है। नेक्स्ट इस फ्लावर को बनाएंगे। एक रिंग बनाएंगे, रिंग बन गई। Next three chain, one two three, ring में टू ट्रिपल crochet बनाएंगे। One triple crochet, two triple crochet, next three chain, one two three, ring में स्लिप स्टिच डालेंगे। इस तरह से हम इस रिंग में थ्री पेटल्स बनाएंगे। लास्ट थ्री चेन बना लिए, इस रिंग में स्लिप स्टिच डालेंगे, थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे, थ्रेड को नीचे ले जाएंगे, इसे खींचकर टाइट करेंगे। इस तरह से फ्लावर बना लेना है। नेक्स्ट लीफ बनाएंगे, एक नॉट लगाएंगे, चेन बनाएंगे, one two three four five six seven. First वाली चेन स्किप करेंगे, सेकंड चेन में स्लिप स्टिच, नेक्स्ट चेन में one half double crochet, next chain में one double crochet, next chain में one double crochet, नेक्स्ट चेन में one half double crochet, next chain में स्लिप स्टिच, साथ में हम टू लीव्स बनाएंगे, फिर से चेन बनाएंगे, one two three four five six seven, first वाली चेन स्किप करेंगे, सेकंड चेन में स्लिप स्टिच, नेक्स्ट चेन में one half double crochet, next chain में one double crochet, next chain में one double crochet, next chain में one half double crochet, next chain में स्लिप स्टिच। थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे। इस तरह से हमें लीफ बना लेना है। नेक्स्ट Stud लगाने के लिए एक सर्कल बनाएंगे, एक रिंग बनाएंगे, रिंग बन गई, चेन बनाएंगे, one two three, three chain यानी one double crochet. Next ring में डबल crochet बनाएंगे, टू डबल crochet, रिंग में डबल crochet बनाएंगे, थ्री डबल crochet, इस तरह इस रिंग में फिफ्टीन डबल crochet बनाएंगे। फिफ्टीन डबल crochet बना लिए, थ्रेड को खींचकर टाइट करेंगे। फर्स्ट वाले स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे। इस तरह से हमें सर्कल बना लेना है। नेक्स्ट इसमें हम Starch अप्लाई करेंगे। बैक साइड में हमें Starch अप्लाई करना है। इसे शेप देंगे, इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। नेक्स्ट फ्लावर के बैक साइड में हम Starch अप्लाई करेंगे, इसे शेप देंगे।
बीड्स की हेल्प से फ्रंट की ओर से इस तरह से प्रेस करेंगे, शेप देंगे। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। नेक्स्ट इसमें भी हम Starch अप्लाई करेंगे, इसे शेप देंगे। बीड्स की हेल्प से फ्रंट की ओर से इस तरह से प्रेस करेंगे, शेप देंगे। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। इसमें भी Starch अप्लाई करेंगे। बैक साइड में हमें Starch अप्लाई करना है। इसे शेप देंगे। बीड्स की हेल्प से इस तरह से प्रेस करेंगे, शेप देंगे। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। नेक्स्ट फ्लावर लेंगे। इसके बैक साइड में हम थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे, दोनों थ्रेड को चिपका देंगे, एक्स्ट्रा थ्रेड कट कर लेंगे। इसमें भी बैक साइड में ग्लू लगाएंगे, थ्रेड को चिपका देंगे, एक्स्ट्रा थ्रेड कट करेंगे। नेक्स्ट इसमें भी हम बैक साइड में थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे, थ्रेड को चिपका देंगे, एक्स्ट्रा थ्रेड कट करेंगे। नेक्स्ट सर्कल लेंगे, बैक साइड में थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे, दोनों थ्रेड को चिपका देंगे, एक्स्ट्रा थ्रेड कट कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ मिडिल में थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे, Stud डालेंगे, इसे चिपका देंगे। फ्रेंड्स, लेफ्ट की earrings है ये, राइट की earrings बनाएंगे।
ग्लू लगाएंगे। इसके ऊपर इस तरह से लीफ को चिपका देंगे। एक्स्ट्रा थ्रेड कट कर लेंगे। नेक्स्ट इसके ऊपर फिर से ग्लू लगाएंगे। इस फ्लावर को लेंगे, इसे हम इस तरह से चिपका देंगे। यहाँ थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे, साइड में इस तरह से ग्लू लगा लेंगे। नेक्स्ट इस फ्लावर को हम इसके ऊपर इस तरह से चिपका देंगे। नेक्स्ट पेटल्स के ऊपर थोड़ी थोड़ी सी इस तरह से ग्लू लगा लेंगे। इस फ्लावर को हम इसके ऊपर इस तरह से चिपका देंगे। नेक्स्ट फ्लावर के मिडिल में थोड़ी थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे। इसके ऊपर हम बीड्स चिपका देंगे। इस तरह से सारे फ्लावर्स में हम बीड्स चिपका देंगे। फ्रेंड्स, अब ये कंप्लीट है। इसमें Stopper डालेंगे। फ्रेंड्स, हमारे दोनों EARRINGS रेडी है। आप भी इसे बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही इजी है। बहुत ही ब्यूटीफुल EARRINGS है ये।